आज हम आलू और पोहा से कटलेट बनाएँगे। कटलेट बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं, साथ ही ये झटपट से बनकर तैयार हो जाते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है Tasty Veg Food पर। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आलू पोहा कटलेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप पोहा लिया है, ये जाड़ा पोहा है। अब हम इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। देखिए, मैंने पोहा को अच्छे से वॉश कर लिया है और एक छलनी के ऊपर निकाल लिया है। अब हम इसे आठ से दस मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे। इतनी देर में पोहा अच्छे से फूल जाएगा। अब मैंने यहाँ चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। अब हम इन्हें अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। देखिए, मैंने आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें काफ़ी सारा कट किया हुआ हरा धनिया, दो कट की हुई हरी मिर्च, एक चौथाई चम्मच lal mirch powder, एक चम्मच dhaniya powder, आधा चम्मच jeera, आधा चम्मच garam masala और आधा चम्मच भुनी हुई kasoori methi डालेंगे। यहाँ मैंने kasoori methi को लो फ्लेम पर दो मिनट तक ड्राई रोस्ट करके लिया है। अब इसमें आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच शक्कर और एक चम्मच amchoor powder डालेंगे। देखिए, अब 10 मिनट के बाद पोहा अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसे हाथों से अच्छे से मैश कर लेंगे। देखिए, मैंने पोहा को मैश कर लिया है। अब हम इसमें मैश किया हुआ पोहा डालेंगे और साथ ही इसमें थ्री टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर मिक्सचर को अच्छी सी बाइंडिंग देगा और फ्राई करते वक्त कटलेट ऑयल में टूटेंगे नहीं। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इसे टाइट हाथों से बनाते हुए टिकिया का शेप देंगे। अब इसी तरह से सारे कटलेट बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए, मैंने सारे मिक्सचर से कटलेट बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ थोड़ा ब्रेड क्रम लिया है। अब हम कटलेट को ब्रेड क्रम में अच्छे से कोट कर लेंगे। अगर आपके पास ब्रेड क्रम नहीं हो तो आप यहाँ पर बची हुई रोटी को बारीक पीसकर इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, मैंने सारे कटलेट को ब्रेड क्रम से कोट कर लिया है। अब हम इन्हें 20 से 25 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। इससे ब्रेड क्रम और कटलेट अच्छे से सेट हो जाएँगे। अब कटलेट को फ्रिज में रखे हुए 25 मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इन्हें फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। ऑयल को एक बार अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम पर कर देंगे। अब हम ऑयल में एक एक करके कटलेट डालेंगे और इन्हें कुछ देर तक फ्राई होने देंगे। कुछ देर के बाद इन्हें पलट देंगे। यहाँ हम गैस का फ्लेम मीडियम पर ही रखेंगे और इन्हें अच्छे से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे।
देखिए, अब cutlet अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इन पर अच्छा सा कलर आ गया है, साथ ही ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे cutlet को फ्राई कर लेंगे। आलू पोहा के ये cutlet बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं। अगर आपके पास उबले हुए आलू हैं तो आप इन्हें झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।